मुंगेर से भागलपुर मिर्जाचौकी तक 4000 करोड़ की लागत से बनने वाले फोर लेन सड़क की कागजी और रैयतों को भुगतान की प्रक्रिया तेज हो गई है। जमीन देने वाले लोगों को 140 करोड़ रुपए का भुगतान किया जा चुका है। फोर लेन निर्माण का कार्य भागलपुर में जिच्छो बिशनपुर से शुरू होगा। कार्य एजेंसी मोंटे कार्लो ने इसका ठेका लिया है।
केंद्र सरकार द्वारा करीब एक वर्ष पहले भागलपुर और मुंगेर वासियों को बहुत बड़ी सौगात दी गई थी, उसका काम भी जो है अब शुरू होने लगा है। दरअसल एक वर्ष पहले मुंगेर से मिर्जा चौकी तक भाया भागलपुर फोर लेन पुल का निर्माण की मंजूरी केंद्र सरकार ने दे दी थी, जिसके बाद रैयतों को भुगतान करने की प्रक्रिया तेज थी। बीच में कोरोना काल और बाढ़ का समय आया तो जिसके बाद सिर्फ रैयतों को भुगतान हो सका है। नवंबर में मोंटे कार्लो एजेंसी द्वारा काम शुरू होना था, लेकिन अभी तक काम शुरू नहीं हो सका।
फोरलेन सड़क निर्माण के लिए 92 मौजा में जमीन अधिग्रहण होना था। लगभग सभी मौजे के जमीन अधिग्रहण की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। रसलपुर से मिर्जा चौकी के बीच दो जगह टोल प्लाजा का निर्माण किया जाएगा। कई जगहों पर गोलंबर बनने हैं।
देखिए, फोर लेन में भुगतान बहुत तेज़ गति से चल रहा है। अभी तक हम लोगों ने लगभग 140 करोड़ रुपए का भुगतान कर दिया है और 100 करोड़ से ज़्यादा की राशि जो विभिन्न रैयतों द्वारा नहीं ली जा रही है उन लोगों ने लिखित में दे दिया है, नोटिस कई बार करने के बाद, तो वो राशि हम लोग कोर्ट में भी जमा कर रहे हैं। और 60 से ज़्यादा मौजे का दखल कब्जा हम लोगों ने एजेंसी को दे दिया है, जो दोनों एजेंसी डिप्लॉयड हुई हैं 3 पैकेज में। और बहुत तेज़ गति से जो डिमार्केशन का काम होता है काम शुरू करने से पहले, वो पूरे एरिया में जो तीनों पैकेज है उसमें चल रहा है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और बहुत जल्दी आपको स्थल पे भी काम देखने को कम से कम 2 पैकेज में वो मिल जाएगा।
हालांकि जिलाधिकारी ने कहा है कि रैयतों को भुगतान कर दिया गया है, 140 करोड़ रुपये जो है भुगतान किया गया है। साथ ही 100 करोड़ जो रैयतों ने नहीं लिया है उसका भी लिखित शिकायत दे दिया गया है। लेकिन कुछ ही दिनों में इस जो फोर लेन का जो काम है ये शुरू हो जाएगा। तो दो चरण में यहाँ काम होना है, मुंगेर से मिर्जा चौकी तक ये काम होना है। अभी जो ये काम होगा बिशनपुर जिच्छो जहाँ पर हम मौजूद हैं, यहाँ से रसलपुर तक कार्य होगा। इसके साथ ही फिर बिशनपुर जिच्छो से जो पहले है घोरघट तक काम होना है।
मुंगेर से मिर्जा चौकी तक 124 किलोमीटर लंबी सड़क का 98 किलोमीटर हिस्सा भागलपुर में बनेगा। इस सड़क के बन जाने से झारखंड और बंगाल जाने वाले यात्रियों को बेहतर कनेक्टिविटी मिलेगी और यातायात के मार्ग भी सुगम हो जाएंगे।
कब तक ये काम पूरा हो पाता है और भागलपुर वासियों को जाम के साथ साथ जो व्यापार की सुविधा है वो कब तक मिल पाती है, जाम से निजात कब मिल पाता है। Ashwani Kumar, big news, Bhagalpur.